दोस्तों नमस्कार। मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray के लाडले और शिवसेना सांसद Sanjay Raut के खिलाफ में BJP ने बहुत बड़ा कदम उठाया है। BJP महिला मोर्चा की राष्ट्रीय महामंत्री दीप्ति रावत ने rajyasabha और शिवसेना नेता सांसद Sanjay Raut के खिलाफ में महिलाओं के लिए अभद्र टिप्पणी करने के आरोप में एक FIR दर्ज करवाई है। शिवसेना पार्टी से rajyasabha सांसद Sanjay Raut के खिलाफ दीप्ति रावत ने भारद्वाज ने 9 दिसंबर को शिकायत दर्ज करवाई थी। रविवार को दिल्ली के मंडावली थाने में FIR दर्ज करवाई गई है। दरअसल 9 दिसंबर को Sanjay Raut का प्राइवेट न्यूज चैनल पर इंटरव्यू एक टेलीकास्ट किया गया था, जिसमें उन्होंने अपने इंटरव्यू में भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल किया था। इसी मामले को लेकर के 9 दिसंबर को ही दीप्ति रावत ने दिल्ली के मंडावली थाने में शिकायत दर्ज करवाई थी। अब इस मामले में धारा 500 और 509 के तहत भी FIR दर्ज कर ली गई है। Sanjay Raut के ऊपर महिलाओं को अपमानित करने और महिलाओं के लिए सामाजिक रूप में अपशब्दों का इस्तेमाल करने पर मुकदमा दर्ज किया गया और BJP अब मांग कर रही है कि Sanjay Raut को उठाकर दरअसल अब जेल में डाला जाए। मुकदमा दर्ज करने का आधार यह भी माना गया है कि Sanjay Raut ने न केवल BJP के कार्यकर्ताओं बल्कि कार्यकर्ताओं में शामिल महिलाओं के लिए भी गलत शब्दों के इस्तेमाल किए हैं। दीप्ति रावत भारद्वाज ने शिकायत दर्ज कराते वक्त टीवी चैनल की क्लिप भी जो है पुलिस को सौंप दी है, जिसमें सीधे तौर पर यह दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से वो अभद्र टिप्पणी कर रहे हैं। वैसे दोस्तों Sanjay Raut के लिए ये कोई पहला मामला नहीं है जब उन्होंने महिलाओं के लिए इस तरीके की अभद्र टिप्पणी की हो, उनके खिलाफ में मामले दर्ज किए गए हों। पहले भी आपको पता होगा कि जब सुशांत सिंह राजपूत का मामला निकलकर सामने आया था तो उन्होंने कंगना रनौत को लेकर भी कैसी भाषा का इस्तेमाल किया था, ये हमने देखा था। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी ने कड़ा रुख अख्तियार करते हुए ये कहा है कि Sanjay Raut की तरफ से जो लगातार विवादित टिप्पणियां की जा रही हैं, जो उनकी तरफ से लगातार अभद्र टिप्पणियां दरअसल महिलाओं के लिए की जा रही हैं, वो कतई बर्दाश्त नहीं की जाएंगी। इसीलिए धारा 500 और 509 के तहत उनके खिलाफ में मामला दर्ज करवा करके उन्हें गिरफ्तार करवाने की भारतीय जनता पार्टी की जो महिला मोर्चा की महामंत्री हैं दीप्ति रावत, उनकी तरफ से जो है मांग की जा रही है कि उन्हें गिरफ्तार किया जाए। बहरहाल जो दोस्तों हमेशा ही Sanjay Raut का ये अब एक ढर्रा सा चला आ रहा है कि वो महिलाओं के लिए इस तरीके की आपत्तिजनक टिप्पणी करते हैं और फिर जो है बाद में माफ़ी भी मांग लेते हैं, लेकिन कब तक ऐसे चलता रहेगा, इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।